हेलो स्टूडेंट्स, तो अभी की काफ़ी बड़ी न्यूज़ आ रही है। कोर्ट का जो मद्रास हाई कोर्ट है उसने अपना जो डिसीजन है वो NEET परीक्षा के ऊपर ले लिया है। पूरी अपडेट जो है वो आपको इस वीडियो में बताऊंगा। पूरी वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देखिएगा, आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट है। तो जैसे कि आपको मालूम है कि तमिलनाडु स्टेट से कुछ पार्टीज़ पहले सुप्रीम कोर्ट में गई, जिन्होंने उन्होंने कहा कि जो ऑल इंडिया कोटा की जो सीट्स हैं उस पर 50% OBC reservation वहाँ पे होना चाहिए, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पे कैंसिल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा दो रीज़न दिए थे, एक तो आप हाई कोर्ट में जाएं, दूसरा सुप्रीम कोर्ट OBC के रिजर्वेशन या किसी भी कैटेगरी रिजर्वेशन के बारे में कुछ नहीं बोलेगा। थर्ड थिंग, ये जो PIL थी वो पार्टीज़ ने दी थी, पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, किसी नागरिक ने नहीं दी थी। मतलब ऐसे कोई बिना पॉलिटिकल लीडर्स या पॉलिटिकल पार्टी के अलावा किसी स्टूडेंट्स ने या उनके पेरेंट्स ने यहाँ पे PIL नहीं दी थी। इसके बाद ये केस मद्रास हाई कोर्ट में गया था। मद्रास हाई कोर्ट ने इस PIL पर पूरी हियरिंग कंप्लीट कर ली है। अब इसका जो डिसीजन है वो आपका ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ द जुलाई को मद्रास हाई कोर्ट डिसीजन सुनाएगा। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, in the Madras High Court on Friday said that they will pronounce their order on twenty seventh on the batch of PILs including one by the Tamil Nadu government against the center decision not to grant 50% quota for OBC students in all India medical seats. जो आपकी ऑल इंडिया सीट्स आती हैं, जैसे कि आपको मान लीजिए 40,000 पूरी कंट्री में सीट्स हैं, तो हर स्टेट की ऑल इंडिया 15% कोटा में कुछ सीट्स आती हैं। उस सीट पे OBC का 50% रिजर्वेशन के लिए यहाँ पे ये था। यहाँ पे तमिलनाडु पार्टीज़ के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा ये भी कहा गया कि NEET आ जाने के बाद से जो आपके पुअर स्टूडेंट्स हैं, जो आपके रूरल एरियाज़ के स्टूडेंट्स हैं, उनकी स्टडी पे, उनके ड्रीमिंग पे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है, इसीलिए वो रिजर्वेशन की यहाँ पे डिमांड कर रहे हैं। तो अब इसका डिसीजन क्या आएगा ये आपको 27 जुलाई को मालूम चल जाएगा। लेकिन जहाँ से सोर्सेस की बात चल रही है कि सोर्सेस ने जो डिसीजन लिया है, जो सोर्सेस बता रहे हैं कि मद्रास हाई कोर्ट ने डिसीजन लिया है, आप आर्टिकल पढ़ लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी कि ये डिसीजन जो भी है वो आपका अभी मद्रास हाई कोर्ट इसमें कुछ इंटरफेयर नहीं करेगा जैसे सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, उसके बाद दोबारा री अपील के लिए हो सकता है। तो इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट आएगा पूरी शेयर कर दूंगा। Thank you.